दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज का जो मेरा वीडियो है AllMotive टू में शॉर्ट में आपको मैं ये बताने जाऊंगा कि लोगों का बहुत सारे सोचते रहते हैं कि बैंक से लोन कैसे लिया जाए, बैंक से लोन लेने के लिए क्या-क्या योग्यताएं हैं, हैं क्या डॉक्यूमेंट लिया जाता है, इस सब पर हम आप थोड़ी बातें करेंगे। ताकि भारत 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 के अंदर में क्या है, भारत के अंदर जो banking संस्था है, फिनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आरबीआई के कंट्रोल के अंतर्गत है। आरबीआई के अनुसार जो नियम निर्धारित लिए गए हैं उसी के अनुसार लोन दिया जाता है। तो चलते हैं, बात करते हैं कैसे कैसे आप इसमें लोन ले सकते हैं। तो बहुत सारे बैंकें हैं भारत में, बारह गवर्नमेंट की बैंक है, स्टेट एक एक स्टेट बैंक लेकर बाकी एक, क्या बोलते हैं प्राइवेट बैंकें हैं सब में। लेकिन सबका नियम क्या है कि लोन क्या होता है, लोन कितने प्रकार का होता है, व्यक्तिगत या पर्सनल लोन के बारे में बात करना है, होम लोन के बारे में बात है, एजुकेशन लोन है कितने प्रकार का है, व्हीकल लोन है, व्यावसायिक लोन है, business loans के लिए सकते हैं, या बैंकों से लोन हेतु जो डॉक्यूमेंट है वो क्या-क्या है, उस सब पर हम आपसे बातें करेंगे। तो आज का भी मेरा जो टॉपिक्स है, बैंक से लोन कैसे लिया जाता है, वो भी दो हज़ार तेईस में हम दो हज़ार तेईस के जो तरीके हैं उसमें हम कैसे लोन ले सकते हैं, लोन लेने से फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, हम उस पर भी बातें करेंगे। तो चलते हैं, लोन कैसे लिया जाता है कि आपको एक हम सब ने देखा है कि बैंक दो तरह के काम करते हैं। पहला है कि बैंक पैसा जमा करती है, दूसरा है कि लोन देती है। उसके अलावा हमारी कुछ एंसिलरी सर्विसेज है वो भी करती है। तो हम इन आज हम बातें हमारी कहेंगे कि लोन के ऊपर में है। आप जो बैंक में जो पैसा जमा होती है, धन पर जो ब्याज देने के प्रक्रिया अर्थात लोन देने का भी काम करती है। हमारे देश में अधिकांश लोग मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ करते हैं। ऐसे में उनके लिए घर बनाना, घर खरीदना, बच्चों को अच्छी एजुकेशन देना, यहाँ तक कि अपनी की ज़रूरत की जो चीज़ें होती है वो सब पूर्ति करना बड़ा ही कठिन होता है। तो ऐसे ही स्थिति में हम एक लोन के थ्रू ही पूरा करते हैं। तो ये लोन हमने बताया आपको कि हमारे बैंक में कैसे आते हैं। हालांकि बैंक में सिर्फ मध्यम श्रेणी के लोग ही नहीं लेते हैं, हर तरह के लोग लोन लेते हैं। सभी तरह के बैंक से लोन लिया जा सकता है। युक्ता डॉक्यूमेंट और राशि के बारे में बताते हैं। तो अब आइए कि बैंक में लोन क्या होता है। साधारण भाषा में, बोलचाल की भाषा में हम इसे ऐसी राशि जो किसी को बैंक के द्वारा ली गई राशि जिसके ऊपर में आप ब्याज देकर आप काम करते हैं, अपने धंधा व्यवसाय या जिस क्षेत्र में लगाना चाहते हैं उसमें लगाते हैं, तो इसे कहते हैं कि लोन दिया जाता है। खास बात यह है कि लोन राशि एक निर्धारित समय की अवधि में मासिक किस्तों में मंथली के रूप में आपको जमा करता है, या छः मंथली होता है, सिक्स मंथली होता है।
तो इस तरह की जो आरबीआई के नॉर्म्स के अनुसार ये किया जाता है। लोन अर्थात ऋण के प्रकार, टाइप्स ऑफ लोन क्या क्या है। ये टाइप्स ऑफ लोन क्या है कि अक्सर लोग अपनी ज़रूरत के हिसाब से लोन लेते हैं। ये लोन में किसी किसी भी बैंक का चयन करना है, जो भी उनको अच्छा नज़दीक का बैंक लगे, पहले जाते हैं बैंक के बात पता करते हैं तो वहाँ से लोन लेते हैं। अब ये पर्सनल लोन, पर्सनल लोन क्या है, व्यक्तिगत जो होता है, आपको ज़रूरत की चीज़ें, निजी कार्य को पूरा करने के लिए यह लोन लिया जाता है, ग्राहकों को की सुविधा दी जाती है। यह ऋण व्यक्तिगत ऋण के रूप में बैंक से धनराशि को ग्राहकों के खाते में लोन लेकर जमा के पर इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट वगैरह है वो डाल गए। अब इसका लोन लेने से पहले जो डॉक्यूमेंट है वो आपको पहले ज़रूरी है। आपका पहला पे लोन लेने से पहले जो दस्तावेज है वो आपको जानना जरूरी है। ये क्या है कि पहले है कि पहचान पत्र है, आपकी एलिजिबिलिटी लोन की जो क्या थी, Aadhaar card, PAN card, passport, driving licence, मतदाता, इनमें से कोई एक हो। साथ साथ अब रेसिडेंशियल प्रूफ के लिए क्या है कि बिजली का bill, passport, telephone bill, driving licence, gas pipeline, इनमें से कोई भी हो। तो बैंक के खाते का विवरण भी होता है कि सिक्स मंथ तक का आपका बैंक का जो स्टेटमेंट है वो भी देना है। इसके अलावा जिस प्रकार के आप लोन लेंगे उसके अनुसार डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है। बैंक से लोन कैसे लिया जाए ये भी बता कि बैंक से लोन लेने के सबसे पहले आपको बैंक में जाके संपर्क करना पड़ता है और जिस बैंक से आपको लोन प्राप्त करना होगा, बैंक से लोन के उद्देश्य और बता बैंक के कर्मचारी के साथ आपकी बातें होती है और उसके बाद बैंक कर्मचारी आपके घर आते हैं, घर को भेजती है और आपका वेरिफिकेशन इंस्पेक्शन करती है, धन की वापसी, आपका एलिजिबिलिटी जो बनता है, इनकम स्रोत क्या है, उसके बेसिस पे आपको लोन देती है। इस तरह बैंक का लोन लेने के लिए तीन चार चीज़ है और उसके लिए आजकल सिविल स्कोर को भी देखा गया है। सिविल स्कोर क्या है ये भी जरूर पता है। सिविल स्कोर एक ऐसा चीज़ है जो एलिजिबिलिटी फिक्स करती है कि रिटर्न कैसे करेंगे। तो आप सिविल स्कोर जो है ना उसके लिए वो जो सिविल स्कोर कम से कम मिनिमम कितना होना चाहिए वो बताए कि तो सिविल स्कोर चेक कर ज़रूरी है सिविल स्कोर, ताकि आपकी जो ये पेमेंट के कैपेसिटी कैसे है वो चेक करके बताया जाता है। कितने अंकों तक सिविल तीन तीन अंकों तक का सिविल स्कोर होता है, तीन से नौ सौ के बीच में होना होना चाहिए। लेकिन सिविल स्कोर का स्कोर अच्छा माना जाता है, साढ़े सात सौ से ऊपर होते एक अच्छा ही सिविल स्कोर माना जाता है। ये भी ज़रूरी है सिविल स्कोर लोन लेने के लिए। अब आता है कि कौन कौन से लोन हमने आपको बताया ना कि हाउसिंग लोन है, पर्सनल लोन है, एजुकेशन लोन है, एजुकेशन लोन है, हाउसिंग लोन है। अब पर्सनल लोन तो आपको बता दिया कि पर्सनल दिया जाने वाला ऋण है जो निजी कार्य के पूरा करने के दिया जाता है बैंक से, सभी को बैंक में आता है। उसके बाद होम लोन है। होम लोन बैंक द्वारा दी जाने वाली ऐसी सुविधा है जिसके माध्यम से ज़रूरतमंद कस्टमर अपने लिए नए घर का घर या घर निर्माण करने के लिए बैंक से लोन लेकर सपने पूरा कर सकते हैं और किस्तों में धन की वापसी करते हैं, जिसमें ब्याज भी शामिल होता है। एजुकेशन या एजुकेशन लोन, एजुकेशन लोन मुख्य रूप से छात्रों को दिया जाता है, जिसमें कोर्स का फीस, हॉस्टल फीस, किताब के अन्य खर्चे सभी कवर होते हैं, ये दिया जाता है। बैंक का एजुकेशन लोन भी देते स्टूडेंट को दिया जाता है। इसमें लोन में कोई गारंटर की आवश्यकता आवश्यकता नहीं होती है। कोई पारिवारिक सदस्य गारंटर की इस सॉरी इसमें गारंटर की आवश्यकता होती है, इसमें परिवार का कोई भी सदस्य होता है। व्हीकल लोन में भी लोन दिया जाता है। अगर टू व्हीलर फोर व्हीलर आप खरीदना चाहते हैं तो वो जो प्रीवेलिंग रेट ऑफ इंटरेस्ट है आरबीआई के नॉर्म्स के साथ, उस बेसिस पर इन सारे लोन के। अब आता है business loan. Business loan भी आता है, व्यावसायिक लोन, या अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए आपको बैंक की तरफ से जो स्कीम चलती है उसके अनुसार आप मुद्रा के लोन भी ले सकते हैं या ऐसे ले सकते हैं। तो पचास हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये तक का लोन प्राप्त कर सकते हैं। तो ये आपके लिए काम आएगा कि लोन लेने से क्या क्या फ़ायदा है, bank loan कैसे लिया जाता है, ये भी बैंक सबसे बड़ी बात है। आप बैंक से संपर्क कीजिए, बैंक में जाइए, बैंक का सहमति आपके जो पेपर से सर्टिफाइड होंगे, डॉक्यूमेंट से सर्टिफाइड होंगे, एलिजिबिलिटी से सर्टिफाइड होंगे। ज़मीन ले रहे हैं तो ज़मीन के रिपोर्ट जो रहता है वो वो उस सर्च रिपोर्ट या जो भी है उसके अनुसार वकील के जो सर्च के अनुसार वो होते हैं, वो सर्टिफाइड करने के बाद आपको लोन दिया जाता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है, आप इसे लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे या शेयर करेंगे। अगर अच्छा लगा हो तो आप सब्सक्राइब करें ताकि मैं नए नए वीडियो लाता रहूँ।